हेलो फ्रेंड्स, मैं राकेश कुमार अपने rakesh mathematics triple zero YouTube channel पर आपका स्वागत करता हूं। आज हम एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न का अध्ययन करने वाले हैं। प्रश्न है कि सिद्ध करें कि √3 एक अपरिमेय संख्या है। यह प्रश्न बोर्ड की परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस प्रश्न को पूछने का एक और तरीका है कि कभी-कभी पूछा जाता है कि सिद्ध करें कि √3 एक परिमेय संख्या नहीं है। इस तरीका से भी प्रश्न को पूछा जाता है। हमें ध्यान रखना है कि यह प्रश्न कैसे बनता है। हर एक साल ये प्रश्न एग्जाम में निश्चित रूप से पूछी जाती है, इसलिए बढ़िया से हमको इस प्रश्न को समझना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, हम लिखेंगे कि यदि संभव हो तो, तो मान लिया कि √3 एक परिमेय संख्या है, संख्या है। तब यदि √3 एक परिमेय संख्या है तो हम लोग जानते हैं कि √3 परिमेय संख्या जो होती है वो पी बटा क्यू के रूप में होती है। तो हम लिख सकते हैं कि √3 बराबर पी बटा क्यू, जहाँ पी कॉमा क्यू एक धन पूर्णांक है तथा पी क्यू में कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है। अब क्या करते हैं, हम लिखते हैं कि root three is equal to P by Q, दोनों ओर वर्ग करते हैं। दोनों ओर वर्ग करने पर, करने पर अगर √3 का हम लोग वर्ग करते हैं तो √3 का स्क्वायर और पी बटा क्यू का वर्ग करते हैं हम लोग तो पी बटा क्यू का स्क्वायर। अब हम लिखते हैं √3 का स्क्वायर थ्री, पी का स्क्वायर पी स्क्वायर, इसका क्यू स्क्वायर, तो थ्री में से गुना होगा तो three Q square is equal to P square. तो हम यहाँ लिख सकते हैं तीन पी स्क्वायर का गुणज है, चूँकि तीन पी स्क्वायर का गुणज है अतः तीन पी का भी गुणज होगा। पुनः पुनः हम लोग क्या करते हैं, पी का वैल्यू थ्री के रखते हैं, तो हम लिख सकते हैं three Q square is equal to three K square. यहाँ हम लोग पी की जगह थ्री के रखें तो three K square is equal to तीन का स्क्वायर नाइन और के स्क्वायर। अब क्या होगा, तीन से कटेगा, थ्री एक कम थ्री, थ्री तिया तीन तिया नौ, तो क्यू स्क्वायर इजकल टू हो जाएगा थ्री के स्क्वायर। इस प्रकार हम देखते हैं कि थ्री क्यू स्क्वायर का गुणज है, अतः थ्री क्यू का भी गुणज होगा। अब इसको भाषा में लिखते हैं, इस प्रकार हम पाते हैं कि तीन P और Q दोनों में उभयनिष्ठ गुणनखंड है, उभयनिष्ठ गुणनखंड है। किंतु हमने ऊपर क्या माना था कि P और Q एक धन पूर्णांक है तथा P और Q में कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है। लेकिन यहाँ हल करने के बाद हमें क्या प्राप्त हुआ कि P का तीन P का भी एक गुणज है और तीन जो है तीन Q का भी एक गुणज है। इस प्रकार हम पाते हैं कि तीन जो है P और Q दोनों का गुणन गुणज है, यानी तीन P और Q दोनों में उभयनिष्ठ गुणनखंड है। किंतु हमने माना था, किंतु हमने माना था कि P और Q में कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है, उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है, अतः हमारी मान्यता गलत है, गलत है। हमारी मान्यता जो हम, जो हमने ऊपर माना था कि √3 एक परिमेय संख्या है, यह मान्यता गलत है। √3 एक अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या। अब आते हैं हम दूसरे प्रश्न पर। दूसरा प्रश्न क्या है कि सिद्ध करें कि three minus two root three एक अपरिमेय संख्या है। इस प्रकार के प्रश्न को हम कैसे हल करते हैं इसको ध्यान से देखेंगे। ये लिखेंगे कि यदि संभव हो तो मान लिया कि three minus two root three एक परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है, तब अब यदि अगर परिमेय संख्या है तो इसको हम लिख सकते हैं कि three minus two root three equal to a, जहाँ ए एक धन पूर्णांक है, क्योंकि कोई भी धन पूर्णांक जो होती है वो एक परिमेय संख्या ही होता है। तो three minus two root three एक बराबर ए मानते हैं, यानी इसको ए एक हो गया धन पूर्णांक संख्या। अब यहाँ से हम √3 का वैल्यू निकालते हैं तो तीन प्लस टू हो जाएगा minus, minus two root three equal to a minus three, minus को उधर भेजेंगे तो two root three equal to जो ए माइनस थ्री है वो हो जाएगा थ्री माइनस ए, दो इधर गुना में है तो उधर जाके संख्या भाग में हो जाएगी three minus a by two. अब यहाँ हम लोग देखते हैं कि यहाँ ए दो और तीन एक धन पूर्णांक है, धन पूर्णांक है। अतः three minus a by two एक परिमेय संख्या होगी, एक परिमेय संख्या होगी, किंतु किंतु √3 जो है एक अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या है। तो इस प्रकार हम देखते हैं क्या √3 एक अपरिमेय संख्या है, तो इसके इधर लिखते हैं हम लोग अपरिमेय, और three minus a by two एक परिमेय संख्या है तो इसको लिखते हैं हम परिमेय। इस प्रकार हमारा क्या आ रहा है कि ये दोनों क्या आ रही है, बराबर आ रही है। लेकिन हम जानते हैं कि किसी भी स्थिति में कोई भी अपरिमेय संख्या किसी भी परिमेय संख्या के बराबर नहीं होती है। तो ऊपर हमने जो जो माना था कि three minus two root three एक परिमेय संख्या, ये गलत है, ये धारणा गलत है, क्योंकि ये बराबर हो ही नहीं सकता है। अतः हमारी मान्यता गलत है, three minus two root three एक परिमेय संख्या नहीं है, यह अर्थात three minus two root three एक अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या है। इस प्रकार ये सिद्ध होता है। इस दोनों प्रश्नों को हमें बढ़िया से याद करना है और ध्यान रखना है। हर एक एग्जाम में ये प्रश्न पूछी जाती है। और आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ तो आपको इसका नोटिफिकेशन मिल सके।